सबसे बहले मैं आपको यहाँ पे किलियर कर दो कि C-section एक बहुत बड़ा operation होता है इसको आपको बिल्कुल भी मजाख में लेने की जरूरत नहीं है और C-section होने के बाद में आपको जो भी guideline दी चाती आप उनको follow जरूर करें ताकि आप जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएं C-section होने के बाद में आपकी एक लाबरवाई आपको बहुत महेंगी पड़ सकती है इस बात का आप जरूर ध्यार रखें अब हम बात करते हैं जब आप होस्पीडल से discharge होके घर पे आती हैं तो आपको सुरूरत के पंदरे दिनों में किस तरीके की diet लेनी चाहिए ताकि आप जल्दी से जल्दी recover हो और आपके टांके भी ना पके तो सुरूरत के जो पंदरे दिन होते हैं उनमें आपको सुबह नास्ते में जादा से जादा डाल लेनी है मूं की डाल लेनी है और आपको जादा से जादा दल्या खाना है दल्या आप मूं की डाल डाल के बना ले आप दल्या को सबजियां भी डाल के बिलकुल बना सकती है और ध्यान रखे सबजी आप ऐसी लिए जो बिलकुल भी बादी ना हो और शुरुआत में आप प्याज का सेबन बिलकुल भी ना करें क्योंकि प्याज जो है बहुत जादा गैस बनाता है तो इस बात का आप जरूर ध्यान रखें फूल गोबी बंद गोबी मतलब कुल मिला के बादी अइसी लिये चो बिलकुल बादी ना हो आपको छूने भी नहीं है and आप सबजियां कुछ गिनी चुनी ही ले सकती है जैसे कि आप पालग ले सकती हैं मेथी आलू ले सकती है और ध्यान रखे कि आपको सुरुआर के पंदरे दिनों तक सबजी में बिल्कुल हलका सा ओयल डाला है आप मूं की डाल ले ईड्याँ के पंदरे जनों तक आप को जो है डाल में घी या तेल बिल्कुल भी यूज नहीं करना है क्यूंकि इस से आपके टांके पकने का बहुत जरए डर रहता है उसके बाद में आप सलाद बिल्कुल ले सकती है सलाद में आप खीरा ले चुकंदर टमाटर लेकिन ध्यान रखे खीरा और चुकंदर अगर सूट करता है उससे खांसी जुकाम नहीं होता है तब ही आप ले अदरवाइस आप बिल्कुल भी ना ले और उसके बाद में आप जो है सी शेक्षिन होने के पंदरे जिन तक आप दूद बिल्कुल पी सकती है लेकिन ध्यान रखे दूद में आपको एक परसेंट भी मलाई नहीं रखनी है दूद आप बिना मलाई का ही ले अप जब भी ले मलाई उतारके उसमें आप प्रोटीन एस पाउडर डाल के बिल्कुल ले सकती है कोई दिकतबाली बात नहीं है और आप सेब का सेबन बिल्कुल कर सकती है लेकिन आप ध्यान रखे सेब को उबाल के ही ले ठंडा बिल्कुल ना ले इससे आपको सरदी खासी हो सकती है और आप सुरुआत में पनीर का भी सेबन बिल् तांकों को जल्दी-जल्दी से जल्दी करने का में जरूर खिए असकर पर गंडरेंगे , अपनर रखने के साधो कि चुण पार म्म対 चुंद्न पर शल्रैसा को नियूंत लुकर आप क्या करें आप अपने लिए हरीरा बिल्कुल बना सकती हैं कोई दिकत नहीं होती। और ध्यान रखें कि आप जो हरीरा बनाए वो चीनी का बिल्कुल भी ना बनाएं आपको उसमें सिर्फ और सिर्फ गुड यूज करना है। चीनी गल्टी से भी आपको खाने की जरूरत नहीं है और उसके बाद में एक बात और दियान रखे कि आपको हरीरा में बहुत जादा तेल नहीं डालना या आपके लिए बहुत जादा नुकसान दायक होगा तो आप हरीरा में बिल्कुल हलका ही तेल डाले अगर आपको हरीरा पसंद नहीं है तो आप मेवा के लड्डू बना सकती है कोई दिकतबाली बात नहीं याद रखे उसमें भी आपको घी बहुत जादा नहीं डालना है और आप मेवा अपने मन पसंद डाल सकती है और हरीरा बनाए या फिर मेवे के लड़ू बनाए तो उसमें जो है आप घोडु जरूर डाले घोड जो यह आपके जोड़ो में दर्ट, पीट में दर्ट, कमन में दर्ट इनमें बहुत ज़ादा है और मैं आपको यह सजेशन जरूर दोंगी कि आपको हरीरा भी जरूर खान दूद के साथ जैसे जैसे आपका टाइम बड़े तो आप दो कटोरी भी ले सकती हैं कटोरी चोटी से सुबह ले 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 बट ले जरूर आपको ये बिल्कुल एवॉइड नहीं करणा है पंदरे से 20 दिन के बाद जो आपकी सुरुआत की 6 महिने तक जो डाइट रहीगी उसमें आपको एक बाद ध्यान रखना है आपको तली चीजे बादी चीजे ठंडी चीजे बिल्कुल नहीं खानी है क्योंकि ये सिर्फ आपको ही नुकसान नहीं करेंगे बलकि बच्चे को भी बहुत नुकसान करेंगी क्योंकि डिलिवरी होने के बाद में बच्चे का जो डाइजिस्टिक सिस्टम होता है उसको धीरे धीरे विक्षित होने में काफी टाइम लग जाता है इस बात का आप जरूर ध्यान रखें क्योंकि C-section होने के बाद में आपकी body में already इतनी gas होती है और आप अगर ये चीजे और खाएंगी तो आपको और ज़्यादा gas बनेगी आपको बहुत ज़्यादा बेचैनी होगी आपके पेट में दर्द होगा आपके सूजन आएगी इन बात कि आपको operation होने के 3-4 दिन के बाद में आप जो है गरम पानी अजमाइन डालके लेना start करतें इससे आपको बहुत सारे फाइदे होंगे सबसे पहला फाइदा कि आपका milk बहुत अच्छा बनेगा दूसरा फाइदा आपकी body में गर्माहट रहेगी और तीसरा फाइ तो आपको बिल्कुल भी सर्दी खासी नहीं होगी चौता फाइदा कि आपका जो पेट है वो जल्दी से जल्दी कम होगा और एक बात और ध्यान रखें C section होने के 3-4 दिन तक चाबलों का सेबन गल्दी से भी ना करें और अगर आप diabetes की patient है तो तो आप चाबल भी ना छु पानी है गिनी चुनुही दाले खानी है ताकि आपके पेट में गल्ती से भी सूजन, कब्ज, पेट दर्ट, गैस किसी भी प्रकार की सिकायप ना हो आप इस बात का जरूर ध्यान रखें और आप ज़्यादा से जादा तरल पधाटों का सेबन कर सकती है इसमें आप नारिय बात आपको बोजन एक दम से खटा ना खाए इसपेशली सुरुआत के एक से डेड़ महिने आप थोड़ा थोड़ा ही खाए कम से कम पान से छे बार ले ताकि आपका खाना आसानी से डाइजेस्ट हो जाए और शुरुआत में आप जल्दी से जल्दी रिकबर होने के लिए अच्छी सी नीन जरूर ले ये भी आपको बहुत हेल्द करेगी आपकी बोड़ी को रिकबर होने में और सी सेक्शन होने के बाद में अगर आप हेल्दी डाइट लेती है जादा से जादा दाल और दलिया है हरीरा है दूद लेना स्टार्ट कर देंगी तो इससे क्या होगा आपको जो मिल्क है वो लगातार छे मैने तक बनता रहेगा और बहुत ही अच्छी मातरा में बनेगा और आपके बच्चे का भी प्रॉपर पेट भरा रहेगा और आप भी फिट रहेंगी इसलिए आपको यही डाइट फॉलो करनी है जो मैंने आपको बताई है अगर आप कटी है तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है और आप कोशिश करें सी शक्षन होने के बाद में जहां तक हो सकते आप थोड़ा सा टहलने की कोशिश करें धीरे धीरे ताकि आपके जो टाके है वो जल्दी से जल्दी हील हो इस बाद का आप जरूर ध्यान कि 6 मेने के बाद अगर आप कोई भी बादी आइटम स्टार्ड करें खाना तो पहले बिल्कुल जरा सा खाए और उसके बाद में बच्चे को दूद पिलाए उसके बाद में आप देख लें कि आपको नुकसान तो नहीं कर रहा है और बच्चे को न नुकसान करें तभी ज़्यादा बढ़ाए अगर नुकसान कर रहे तो आप उसको वही की वही रोग दे और एक बात और ध्यान रखे कि आपको इसक्षेक्शन होने के तुरंत बाद खटे फलो का सेवन ज़्यादा नहीं कर रहा है और जैसे आपका टाइम बड़े उसके बाद में आप खटे फ ज़्यादा रिक्वैर्मेंट बढ़ जाती है जो कि सिर्फ खाने से पूरी नहीं होती है तो आपको इनको बिल्कुल एवाइड नहीं करना है और इन सारी बातों का आप जरूर ध्यान रखे और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीजिस को लाइक करें जरूर दबाए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तरह जरूर पहुचे तो थैंक्यू फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में